नमस्कार, आप सभी को स्वागत है मेरे YouTube channel Jitu Rashoi में। तो आज का वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे 200 ग्राम पालक का पत्ते लेना है और जो डंटी होता है ना इसका, वो तोड़ करके गाइस साइड कर देना है। और ये घर का पालक है, आप देख सकते हैं, क्योंकि छोटा-छोटा है पत्ता। बाज़ार का पालक में तो बहुत लंबा-लंबा सा रहता है। और इसमें ज़्यादा गर्म पानी नहीं डालना है, बस थोड़ा सा गर्म पानी, हल्का गर्म इसमें डालना है और पाँच मिनट तक छोड़ देना है। और इसे बस कलर चेंज होने तक ही छोड़ना है। अगर यदि आपका जल्दी कलर चेंज हो जाए तो जल्दी ही निकाल लेना है। और निकाल करके इसे साइड में एक मिक्सी बॉल लेना है, मिक्सर जार, और इसमें रखना है, डाल देना है। और दो से तीन या फिर चार आप जैसा ले सकें। यहाँ पे हरी मिर्च डालना है, आप चाहें तो ऐसे भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे कट करके डाल रही हूँ। साथ में यहाँ पे लहसुन की कलियाँ चार से पाँच या फिर छः आप डाल सकते हैं। और साथ में यहाँ पे आमचूर पाउडर डालना है। अगर यदि आपके पास कच्चा आम है तो आप वही डालें। और थोड़ी सी पानी डाल करके इसे कर लेना है ग्राइंड। तो देखिए गाइस, यहाँ पे ग्राइंड हो चुका है। अब इसे कर रखना है साइड में। और यहाँ पे लेना है दो आलू और इसे कद्दूकस कर लेना है। तो बहुत ही आसान, आसानी से कद्दूकस हो जाता है। और इसे दोनों आलू को एकदम अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे कितने अच्छे से कद्दूकस हो जा रहा है ना। तो ये हो गया है। तो इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र करना है और इसे पानी डाल करके धो लेना है, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत गंदगी तो निकलता है ना आलू का जो रहता है। तो इसे धो करके और कर लेना है साइड में। अब इसे दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है और जो भी पानी है उसे निकाल लेना है पहले। और इसमें अब डालना है बेसन। तो मैं यहाँ पे इस कप से, इस बॉल से, मैं एक बॉल से थोड़ी सी कम मैं बेसन ले रही हूँ। यहाँ पे चाहे आप मैदा ले सकते हैं, मैं यहाँ पे चावल का आटा ले रही हूँ। और लाल मिर्च पाउडर और चाट मसाला और गरम मसाला और थोड़ी सी जीरा पाउडर लेना है और धनिया पत्ता ऊपर से डालना है और लहसुन दो कली ऊपर से कद्दूकस कर लेना है, क्योंकि कद्दूकस किया हुआ ना लहसुन डालेंगे तो बहुत ही यमी लगेगा खाने में, बहुत ही टेस्टी लगेगा।
और इसे मिक्स कर लेना है। तो इसमें जो भी पानी रहता है ना, और स्वाद अनुसार नमक डालना है। और उसी पानी में अगर यदि हो जाता है मैश तो ठीक है, नहीं तो अलग से थोड़ी सी पानी डाल करके और इसे मैश कर लेना है इस तरीके से। और इस तरीके से इसे सेप देना है और तेल में इसे छन लेना है। तो देखिए यहाँ पे तेल गर्म हो चुका है, तो इसे एक एक करके डालते जाना है। और ध्यान रखना है कि ज़्यादा गर्म तेल में नहीं डालना है, मीडियम तेल में ही गर्म हो तभी डालना है। और चाहे आप गोल गोल या फिर थोड़ा सा बड़ी टाइप से आप इसका शेप दे सकते हैं और इसे आराम से पकने देना है। और फिर पलटते हुए दो से तीन बार अच्छे से क्रंची होने तक एकदम क्रिस्पी पका लेना है। तो देखिए यहाँ पे कलर भी चेंज हो चुका है और अच्छे से पक गया है, तो इसे निकाल करके साइड में रख लेना है। अब यहाँ पे आप चाहें तो कढ़ाई ले सकते हैं या फिर पैन। तो मैं यहाँ पे पैन ले रही हूँ। इसमें थोड़ा सा ऑयल डालना है, कुकिंग ऑयल। अब इसमें जीरा डाल देना है और साबुत धनिया। तो मैं यहाँ साबुत धनिया को थोड़ी सी हाथ से मसल करके तोड़ करके मैं रखी हूँ, उसे भी डाल करके थोड़ी सी भून लेना है। और ये हो जाए तो मीडियम साइज़ का एक ओनियन या फिर दो आप यहाँ पे छोटे छोटे पीसेस में करके आप इसे डाल करके अच्छे से भूनना है। तो ध्यान रखना है गाइस कि इसमें प्याज को ज़्यादा मतलब लाइटली ब्राउन या फिर रेड तक बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं भूनना है, बस थोड़ा सा कलर चेंज आने तक इसे भूनना है। तो देखिए यहाँ पे हो गया है, तो इसी तेल में मसाले को डाल देना है ताकि मसाले भी अच्छे से भून जाए। तो लाल मिर्च पाउडर डालना है, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर, थोड़ी सी गरम मसाला डाल करके और इसे भून लेना है। और थोड़ा सा यहाँ पे हल्दी पाउडर डालना है और इसे एक मिनट तक भून लेना है मसाले को। तो देखिए यहाँ पे एक मिनट हो चुका है। अब इसमें डालना है जो पालक का पेस्ट है बना करके रखी थी वो यहाँ पे ऐड करना है। तो जो मिक्सर जार है उसे भी उसमें पालक लगा हुआ है पेस्ट, तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके उसे भी साथ में डाल देना है और इसे एक से दो मिनट यहाँ पे भून लेना है। ऐसे भी तो पालक मतलब पका हुआ है तो ज़्यादा देर भूनने का कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक से दो मिनट इसे भून लेना है। तो कवर कर देना है।
आप चाहें तो कम पालक भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ी अच्छी मात्रा में मैं पालक यूज़ कर रही थी। तो देखिए यहाँ पे पालक जो है वो भुन करके हो गया है रेडी। तो अब इसमें डालना है स्वाद अनुसार नमक और इसे मिक्स कर लेना है। और आपके पास अगर यदि मलाई है तो आप मलाई डाल सकते हैं या फिर दही है तो दही डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे मलाई थोड़ी सी ही घर का मलाई है जो थाली के ऊपर बैठता है दूध के ऊपर, उसी का मलाई है, तो मैं वही यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे डालना है। अगर यदि आप दही डाल रहे हैं तो लास्ट में नमक डालें और मलाई डाल रहे हैं तो थोड़ा सा पहले नमक डालें और चला करके अच्छे से इसमें पानी डालना है। अपने अकॉर्डिंग ज़्यादा पानी भी नहीं डालना है। और इसे चला करके दो से तीन मिनट तक बॉयल आने तक कवर करना है। तो देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है और अच्छे से बॉयल भी आ गया है, तो आप लोग देख सकते हैं। अब इसमें करना क्या है कि जो बरी यानी पकौड़ा बना करके रखी थी वो इसमें ऐड करना है यानी डालना है। तो ध्यान रखना है गाइस कि पकौड़े को डाल करके ज़्यादा देर छोड़ना नहीं है, क्योंकि जो पानी है ना वो कुछ देर तक ये अब्जॉर्ब कर लेता है, इसलिए ज़्यादा देर इसे पकाना नहीं है और ये अपने आप थोड़ा देर में ही घुलने लगता है ज़्यादा, तो इसे ज़्यादा देर पकाना बिल्कुल भी नहीं है। और डाल करके अब फ्लेम को करना है ऑफ़। तो फ्लेम करना है ऑफ़ और इसे दो से तीन मिनट के लिए कवर करके छोड़ देना है। तो देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है। अब ऊपर से डाल देना है धनिया का पत्ता और इसे चला देना है, मिक्स करना है। और इसे दूसरे बर्तन में सर्व करके मैं दिखाती हूँ कि कितना यमी टेस्टी बना है पालक आलू का सब्जी। तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा अपने घर में और अपने फैमिली मेम्बर को सर्व कीजिएगा, खिलाइएगा। और यह वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप लोगों का कमेंट का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा और कैसा बना है वो भी बताइएगा। तो देखिए कितना अच्छा से एकदम कट जा रहा है ना, बहुत ही यमी बना है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.